हेलो बच्चों, तो आज हम एक्सरसाइज 2.4 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सॉल्व करेंगे। तो देखिए बेसिकली जो हमारे प्रीवियसली स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन थे उसमें जितने भी हमारे पास इक्वेशंस बनती थी उसमें क्या होता था कि जो वेरिएबल होता तो वो एक साइड ही होता था। तो अपने पिछले लेक्चर में हमने वो इक्वेशंस की हैं जिनमें जो वेरिएबल्स होता है वो हमारी इक्वेशन के लेफ़्ट हैंड साइड भी होता है और राइट हैंड साइड भी। तो अगली इस एक्सरसाइज में हमारे पास जितनी भी इक्वेशंस बनने वाली हैं सभी में क्या होगा, उसकी लेफ़्ट हैंड साइड पे भी वेरिएबल होगा और उसकी राइट हैंड साइड पे भी वेरिएबल होगा। तो देखिए हमारे पास इक्वेशन क्या है, Amita thinks of a number and subtract five by two from it. Amita ने क्या किया, एक नंबर को थिंक किया तो उसमें सब्ट्रैक्ट किया, फिर आगे कुछ कंडीशन है तो उसने पूछा कि वो नंबर क्या होगा। तो सबसे पहले हम वो नंबर सपोज कर लेते हैं, तो हम ये लिख लेते हैं लेट अस सपोज जो हमारे पास नंबर है उसको हम एक्सपोज कर लेते हैं। बस आपने करना क्या है, कुछ भी नहीं, जैसे जैसे स्टेटमेंट्स दी हुई हैं वैसे वैसे आपने काम करना है। तो उसने नंबर के बारे में सोचा और सबसे पहले क्या किया, उसमें से फाइव बाई टू सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो इस नंबर से हम भी अपना फाइव बाई टू जो है उसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो हमारे पास नंबर बन गया अब x minus five by two. तो फिर उसके बाद उसने क्या किया, she multiply the result by eight, means subtract करने के बाद जो अब ये हमारे पास रिज़ल्ट बना है वो रिज़ल्ट वर्ड किसके लिए यूज़ कर रहा है, जब उस नंबर से हमने फाइव बाई टू को सब्ट्रैक्ट कर दिया तो जो ये हमारे पास रिजल्टेंट नंबर बना, फिर उसने क्या कर दिया, उसको मल्टीप्लाई कर दिया एट के साथ। तो सबसे पहले मल्टीप्लाई एट करने के लिए हमें इसको ब्रैकेट में रखना होगा और हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे एट के साथ। फिर उसके बाद क्या किया, the result now obtained, the result now obtained means multiply करने के बाद अब जो रिज़ल्ट आया है हमारे पास ये कंबाइन वाला इज़ ऑब्टेन्ड इज़ मीन्स अब इसके बारे में बोल रहा है कि अब जो हमारे पास रिज़ल्ट आया है वो क्या आया है, three times the same number she thought of. उसने कौन सा नंबर थॉट किया था, एक्स। तो वो बोल रहे हैं कि ये क्या आ गया उसका, थ्री टाइम्स ऑफ एक्स आ गया। तो ये मेरे पास क्या बन गई, उसकी इक्वेशंस बन गई। तो देखिए इसमें हमारे पास दोनों साइड वेरिएबल आ रहा है। अब अगला काम हमारे पास वैसे इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसको एट के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं और ये आ गया जाएगा हमारे पास ट्वेंटी। तो ये आ गया। अब यहाँ पर अगला काम क्या करना होता है हमको, सभी वेरिएबल्स को एक साइड लेकर आएंगे तो ये माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, ये कांस्टेंट उधर जाकर प्लस में हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास फाइव एक्स आ जाएगा ट्वेंटी। तो that means यहाँ से आपके पास x की वैल्यू क्या आ जाएगी, twenty by five, that is four. तो that means जो उसने नंबर को सपोज किया था वो नंबर हमारे पास क्या आया है, फोर आया है। अब देखिए जब आप इन क्वेश्चंस की वेरिफिकेशन करेंगे तो वेरिफिकेशन का बच्चों देखो ये फ़ायदा होता है कि आपको स्टेटमेंट से ये इक्वेशंस बनानी आ जाती हैं। अगर आप हर क्वेश्चन की इसी तरह से वेरिफिकेशन करोगे तो आपको ये दिक्कत नहीं आएगी इक्वेशंस बनाने में। इसलिए मैं हर क्वेश्चन के एंड में आपको इसकी वेरिफिकेशन कराता हूँ। तो देखिए, तो हमारे पास आंसर क्या है, फोर। तो हमने देखिए फोर एक नंबर लिया, फिर उसने क्या बोला कि उसमें से फाइव बाई टू क्या कर दो, सब्ट्रैक्ट। तो हम भी इसमें फाइव बाई टू क्या कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट। तो इसका हम सोल्व कर लेते हैं। तो एल सी एम टू, तो यहाँ से हमारे पास एट माइनस फाइव। तो जब हमने फोर में से फाइव बाई टू सब्ट्रैक्ट किया तो अब की बार हमारे पास नंबर क्या आ गया, थ्री बाई टू। फिर उसने बोला कि इस नंबर को क्या कर दो, एट से मल्टीप्लाई कर दो। फिर इस नंबर को उसने क्या कर दिया, एट के साथ मल्टीप्लाई, तो ये फोर, तो वो हमारे पास नंबर क्या आ गया, ट्वेल्व। तो उसके बाद वो बोलता है कि अब जो हमारे पास ये ट्वेल्व नंबर आया है वो क्या है, three times of the same number she thought. तो उसने नंबर कौन सा सपोज किया था, फोर। तो that means हमारा ट्वेल्व is equal to और ये ट्वेल्व हमारा दोनों इक्वल आ गए। तो ये होगी हमारी वेरिफिकेशन। बच्चा इसकी वेरिफिकेशन ज़रूर किया करो, तभी आपको ये जो इक्वेशंस बनाने में आपको आसानी होगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी जब आप हर क्वेश्चन की वेरिफिकेशन करेंगे। तो अगले लेक्चर में हम इसका क्वेश्चन नंबर सेकंड सोल्व करेंगे।